तो जैसे कि वादा किया था कि 2 सितंबर से Non combatant के इंग्लिश और जीके की क्लास चलेगी। तो इससे पहले मैं बताना चाहूँगा, बहुत सारे लोगों को कमेंट आ रहा था कि सर इसमें कोर्स क्या आएगा, क्या syllabus है इसका। तो क्षमा चाहते हैं, क्लास मैंने ऑलरेडी बना रखी है, कल अपलोड कर देंगे। बट आज मैं जस्ट syllabus डाल रहा हूँ। syllabus एक्चुअली क्या है ना, जब तक हमें किसी चीज़ का syllabus पता नहीं होगा तब तक हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं। हमें बेसिक कॉन्सेप्ट तैयार करने हैं और किस किस चीज़ के बेसिक कॉन्सेप्ट तैयार कराऊंगा और किस चीज़ों की हम पीडीएफ आपको, अ, शेयर करेंगे और बताएंगे भी, वो सारी चीज़ें मैं, मैं लगा हूँ इसमें काम करने में। यहाँ पे देखो Non combatant syllabus है और इसको हम लिख देंगे 2024, ठीक है। और जो भी हमारी क्लास होगी इस बोर्ड में तो बहुत ही कम होगी, आ, हो सकता है कि पीडीएफ फाइल में हो, और जो टेंस और एक्टिव पैसिव ये सारे हम बोर्ड में करा सकते हैं, अदरवाइज मैं पूरा जितना भी है मोबाइल की स्क्रीन पर रहूँगा। बाकी टोटल सब्जेक्ट दो आएंगे, इसमें 20 मार्क्स की होंगी और जनरल इंग्लिश 10 मार्क्स की होगी और जनरल नॉलेज 10 मार्क्स का। टोटल मार्क्स 20 का होगा, 20 में 10 अनिवार्य है, 10 जब लाओगे तभी आप पास हो पाओगे। यदि आपकी जनरल इंग्लिश में 5 आते हैं तभी आप पास माने जाएंगे, जनरल नॉलेज में भी 5 आएंगे तभी पास माने जाएंगे। मीन्स दोनों में मिला के 10 होना चाहिए और ईच में 5-5 तो होना ही चाहिए, तब आप पास हैं। पासिंग मार्क ईच में 5-5 हैं और टोटल में पासिंग मार्क 10 हैं। अब हम बात करें पहला जनरल नॉलेज जीके। जीके में जैसा कि पहला कि, अ, पिछ-, जो पेपर है, पेपर सा-, कल, अ, अपलोड हो जाएगा हमारे चैनल पर। पेपर में कौन-कौन से क्वेश्चन आए थे वो सारी चीज़ें कल हम अपलोड कर देंगे, तो आप लोग उस पिछले साल के पेपर को देख सकते हैं। तो जनरल नॉलेज में क्या-क्या आएगा, प्लानेट का नाम, ग्रहों के नाम, सबसे बड़ा ग्रह है, सबसे छोटा ग्रह है और पृथ्वी से नज़दीक ग्रह है, इस टाइप के ग्रह का नाम आए, आएगा। फुल फॉर्म आ सकती हैं। करंट अफेयर, करंट अफेयर में एक क्वेश्चन आएगा आपका, एक क्वेश्चन जो लेटेस्ट चल रहा होगा वो आएगा करंट अफेयर्स में, सिर्फ वन। इंडिया मिनिस्टर, भारत के पहले प्रधानमंत्री, पहले राष्ट्रपति, इस टाइप के क्वेश्चन एक आ सकता है। रिवर, नदी का नाम, भारत की नदियाँ कितनी हैं या कहाँ कौन सी बहती है और किस शहर में कौन सी नदी है, इस टाइप का। इंडिया फर्स्ट मतलब पहले प्रधानमंत्री, पहले महिला राष्ट्रपति, पहले महिला प्रधानमंत्री, इस टाइप का India first. Famous place, India में बहुत फेमस प्लेस है उसके बारे में पूछ सकते हैं, आगरा के बारे में पूछ सकते हैं किस राज्य में है, या ऐसे ही फेमस बिल्डिंग के नाम पूछ सकते हैं, ताजमहल वगैरह, किला, लाल किला और इस टाइप का। और फेमस बिल्डिंग हो गई, हु व्हाट वेयर, कौन कहाँ क्या, इनमें इंडिया का ही जितना भी आएगा इंडिया का ही आएगा, भारत की अर्थव्यवस्था से कुछ नहीं ऐसा है। सिंपल क्वेश्चन आएंगे, दस क्वेश्चन आएंगे, इन्हीं में से फंस जाएगा जो हम हेडिंग दे रहे हैं। यहाँ पे बात करेंगे वार, युद्ध, जिसे युद्ध, कारगिल का युद्ध कब हुआ था, इस टाइप के क्वेश्चन युद्ध के बारे में, भारत का जो प्रथम युद्ध थी विश्व युद्ध, विश्व युद्ध के बारे में भी पूछ सकता है। वैसे भारत से जो युद्ध हुए हैं उसी के बारे में पूछेगा। इंडिया की हिस्ट्री, इंडिया की हिस्ट्री के, के बारे में पूछ सकते हैं। और बता दे रहा हूँ जो दिन होते हैं, दिन का महत्वपूर्ण होते हैं, दिवस, गणतंत्र दिवस, स्वतंत्रता दिवस, बाल दिवस, इस तरीके से डे पूछ सकते हैं। ये है हमारी जनरल नॉलेज के दस क्वेश्चन आते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ये इतनी हेडिंग है, इनमें से कहीं बाहर नहीं जाएगा। बात करें हम जनरल इंग्लिश की, तो करेक्ट स्पेल्ड वर्ड, जैसे मैंने ये डाला रिसीव्ड, ठीक है, एक होता है री, इस टाइप का, इनमें से कौन सी सही है इनको पहचानो। ऐसे चार होंगे रिसीव्ड, तो उनमें से एक सही होगा। Spelled word article a an the. Article का जो चैप्टर है मैं आज पढ़ाने वाला हूं, इसलिए आज का जो चैप्टर है आप डिस्क्रिप्शन में जाएं, वीडियो आर्टिकल का चैप्टर का वहां लिंक दिया है, आज की क्लास का एक यही चैप्टर है। ऐसा ना कहें कि क्लास आपने करवाई नहीं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, आर्टिकल का वहां एक क्लास मिलेगी, कृपया उसको ज़रूर पढ़ें और उसकी जो प्रैक्टिस होगी हम अलग से कराएंगे। मुहावरे हैं, समानार्थी होता है सिनोनिम्स, और ऐसे ही एंटोनिम्स होता है, ये एंटोनिम्स। प्रेपोजिशन है, प्रोनाउन है, टेंसेस हैं, active and passive, one word substitution, इससे तो आता ही आता है भैया, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, टेंस से भी आता है, प्रोनाउन से भी आता है, प्रीपोजिशन से भी आता है, सिनोनिम से तो पक्का आएगा, एंटोनिम से भी आता है, यहाँ तक कि आर्टिकल से भी आएगा, करेक्ट स्पेल्ड वर्ड भी आता है। इसके बाद एक्टिव एंड पैसिव, इन दोनों में से तीनों में से बात करता हूँ, एक्टिव, पैसिव और नरेशन, इन तीनों में से एक आएगा।
वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आएगा, narration, active passive and tenses में से एक तो पक्का आएगा। स्पॉट द एरर, जहां स्पॉट द एरर में जरूर आएगा। कंजक्शन, एडजेक्टिव में भी आ सकता है, नाउन तो आएगा, और इनमें से एंटोनिम्स हो गया, ये तो पक्का आना है। तो ये दस क्वेश्चन आने हैं, एक दो, ठीक है, तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, मतलब ऐसे श्योर हंड्रेड वन परसेंट इनसे आना ही आना है। तो अभी इसमें एक और बता देता हूँ, जीके में भूल गया था, पिछली बार एक क्वेश्चन आया था, आ, क्या जीके का था, इसमें रीजनिंग आ गई थी जो कि syllabus से बाहर थी। कैसे, एक तीन पाँच सात, ठीक है, इस टाइप का आया था। ये एग्जैक्ट नहीं था, कल हम एग्जैक्ट बताएंगे। सात स्पेस ग्यारह तेरह पंद्रह सत्रह, इसमें आप बताओ क्या भरोगे, सबका आंसर क्या होगा, नौ। इस टाइप की रीजनिंग का एक क्वेश्चन आ गया था। तो ये हमारा आज का syllabus है। आज की पहली क्लास है आर्टिकल। यहाँ पर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहाँ पर मैंने उस आर्टिकल क्लास की लिंक दी है, कृपया आप सभी उसको ज़रूर देखें। तो मिलते हैं कल नए एक टॉपिक के साथ, इंग्लिश का टॉपिक, अल्टरनेट टॉपिक चलाएंगे, एक इंग्लिश एक दिन रहेगी जीके, तो रोज़ एक टॉपिक आएगा। तो कल हम एक मिलेंगे नए सब्जेक्ट के साथ, तब तक सभी को जय हिंद।